नमस्कार, बड़ी खबर मध्य प्रदेश से। मध्य प्रदेश में होली से पहले गिर सकती है कांग्रेस की Kamal Nath सरकार। जी हां, जिस तरीके से कांग्रेस में बगावत चल रही है और जो थमने का नाम नहीं ले रही है, तो उसके आधार पे हम कह सकते हैं कि अब ज्यादा दिन नहीं है कि मध्य प्रदेश में Kamal Nath सरकार अपने पैर टेक पाए। जी हां, जिस तरीके से कांग्रेस में एक बड़ी बगावत सामने आ गई है कि जिसमें छह मंत्री समेत जिसमें छह मंत्री समेत सत्रह विधायक अब बेंगलोर पहुंच चुके हैं। जी हां, जिस तरीके से कांग्रेस के अपने ही खुद के विधायक अब बगावत पे उतर आए हैं और अब जिस तरीके से ये छह मंत्री समेत सत्रह विधायक बेंगलोर पहुंच गए हैं, तो इसको लेकर अब Kamal Nath Kamal Nath के मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री Kamal Nath सर के पैरों तले जमीन निकल चुकी है। तो इसी को लेकर आज उन्होंने मुलाकात की थी Sonia Gandhi से। तो Sonia Gandhi से मुलाकात करने के बाद जब उनके मीडिया कर्मी ये पूछते हैं कि आपकी क्या बात हुई है सोनिया से, Sonia Gandhi से, तो इस बात पे भी बौखला जाते हैं। इस बात को जिस तरीके से जिस तरीके से मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार में फूट पड़ चुकी है, तो उसी को लेकर Kamal Nath बौखलाए हुए हैं। तो उसको लेकर कांग्रेस ये कहते हैं, मीडिया से बात करते हुए Kamal Nath कहते हैं कि BJP ने अब BJP से अब रहा नहीं जा रहा। उन्होंने कहा, उन्होंने BJP Kamal Nath ने कहा कि पंद्रह साल उन्होंने भ्रष्टाचार किया है, वो सामने आने जा रहा है, इसीलिए वो बेचैन है। Kamal Nath ने सोमवार को ही कांग्रेस अध्यक्ष Sonia Gandhi से मुलाकात की और कहा कि वो उनकी दी हुई सलाह मानेंगे और वही संभावना जताई जा रही है कि BJP विधानसभा सत्र के पहले ही दिन अविश्वास प्रस्ताव ला सकती है। जी हाँ, जिस तरीके से मध्य प्रदेश में जो सियासी संकट जारी संकट शुरू हो गया है, जिसमें Kamal Nath के जो खुद के विधायक हैं वो बागी हो गए हैं, तो इसी का जो ठीकरा फोड़ने की कोशिश अब ये कांग्रेस अब ये इसी का ठीकरा फोड़ने की BJP पे कोशिश कर रहे हैं और ये कोशिश कर रहे हैं जिस तरीके के इन्होंने पहले दिग्विजय सिंह पहले भी BJP पे आरोप लगा चुके हैं कि BJP इनके विधायकों को खरीदने का प्रयास कर रही है। तो यहाँ पे आपको बता दें कि कांग्रेस तीन गुटों में बटी हुई है, तो एक तरफ दिग्विजय सिंह, दूसरी तरफ Jyotiraditya Scindia सिंधिया और तीसरी तरफ है Kamal Nath सरकार। जी हाँ, जिस तरीके से यहाँ पे ये तीन गुटों में सरकार बटी हुई है, तो इन्हीं के आधार पे जब इनके खुद के विधायकों में फूट पड़ती हुई नजर आ रही है, तो इसको लेकर भी ये जो सारा आरोप है, ये ऐसा कहा जा रहा है कि जो सत्रह विधायक और छह मंत्री समेत छह मंत्री समेत सत्रह विधायक जो बैंगलोर गए हैं, तो ऐसा लग रहा है कि वो सारे विधायक अब Jyotiraditya Scindia के खेमे में हैं, तो इसको लेकर भी Kamal Nath Kamal Nath पूरी तरह से बौखलाए हुए हैं। दूसरी तरफ आपको बताते हैं कि इस तरह की क्रोनोलॉजी समझने की कोशिश करें कि पहले सरकार के खिलाफ किसानों को भड़काया, दलितों को भड़काया, कर्नाटक में जनादेश को चुराया, सिंधिया के नाम पर चुनाव लड़े, सिखों के कातिल को CM बनाया और किसानों को ठगाया। जब तक विरोध जब विरोध बढ़ गया तो अब BJP को BJP पर दोष मढ़ रहे हैं और अपनी नाकामियों को छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि जब सरकार बनाने के लिए इन्हीं कांग्रेस की तरफ से बड़े बड़े वादे वहां पे किए जाते हैं और लोगों को लोगों को लोगों को बड़े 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 वादे लोगों से किए जाते हैं और ये कहा जाता है, कई सारी रैलियां की जाती हैं, तो उस पर भी Rahul gandhi बड़े चौड़े होकर ये कहा जा, ये कहते हैं वहां पर कि दस दिनों में, दस दिनों में हम किसानों का भत्ता, किसानों का कर्ज माफ करेंगे और जो बेरोजगार हैं उन्हें भत्ता देंगे, दस दिनों का भत्ता, दस दिनों, दस दिनों के अंदर ही ये सारे काम पूरे हो जाएंगे। और जब इनकी सरकार वहां पे बन जाती है तो बारह महीने के बाद, बारह महीने हो जाते हैं और उसके बावजूद भी वहां पे कोई भी वादा पूरा नहीं होता, कोई भी काम पूरा नहीं होता। तो जिसके बाद इनके विधायकों में आपसी फूट पड़ती नजर आ रही है कि ये जो फूट कांग्रेस में पड़ी हुई है ये पहली बार नहीं है। इससे पहले भी तीन मार्च को, तीन मार्च को कांग्रेस, कांग्रेस के छह विधायक गायब हो गए थे, जिसमें से पांच तो वापस आ गए, पर उसमें से एक विधायक ने हरदीप डंग ने इस्तीफा दे दिया था। उन्होंने कहा और उन्होंने इस्तीफा तो दिया था और साथ में ये भी कांग्रेस को, आ, कांग्रेस को चेताया भी था और ये भी कहा था कि जिस तरीके से कांग्रेस में भ्रष्टाचार होता है और कांग्रेस जिस तरीके के वादे करके सत्ता में आई थी और उसके बावजूद भी कोई वादा पूरा नहीं किया गया। और यहाँ पे उन्होंने ये भी कहा कि जिस तरीके से यहाँ पे गुटबाजी चलती है तो मैं तीनों गुटों में से किसी से भी संबंध नहीं रखता और यहाँ पे उन्हीं लोगों की सुनी जाती है जो गुटबाजी करने में माहिर रहते हैं और ये काम करने से ज्यादा भ्रष्टाचार में लिप्त रहते हैं। तो आप कांग्रेस के एक विधायक हर्षदीप डंग ने इस्तीफा दिया और इस तरीके का तमाचा मारा कांग्रेस के खुद की पार्टी के मुंह पर कि उन्होंने इस्तीफा क्यों दिया और उनके पीछे क्या वजह रही। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से इनके विधायक जो बगावत पर उतर आए हैं उनके मुख्य कारण क्या है और उनके बावजूद भी अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए उनका दोष अब BJP पर मरने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो चौदह महीने की kamalnath सरकार है इसको बनाने के लिए जिस तरीके के वादे किए गए थे और जो प्रमुख चेहरा रखा गया था वो Jyotiraditya Scindia का चेहरा चमकाया गया था और जैसे ही इनकी और जिस तरह के वादे कांग्रेस की तरफ से किए गए थे कि कितनी बड़े सारे वादे कांग्रेस की तरफ से लोगों को लुभाने के लिए किए गए थे, एक वही मेन वजह थी जिसकी वजह से लोगों ने पंद्रह साल लगातार BJP को चुनने की बजाय इस बार कांग्रेस को चांस दिया था। और उसके बाद जब कांग्रेस की बारी वहां पर आती है तो कांग्रेस किस तरीके से भ्रष्टाचार में लिप्त ये पार्टी के लोगों को एक भी काम करके नहीं देती और जब इनके खुद के विधायकों में फूट पड़ने लगती है तो उसी का ये ठीकरा BJP पे फोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। पिछले ही दिनों दिग्विजय सिंह ने BJP के ऊपर आरोप लगाया था कि किस तरीके से BJP उनके विधायकों को खरीदने की कोशिश कर रही है। तो उस टाइम पे BJP ने भी दावा किया था कि कांग्रेस के बीस से अठारह से बीस विधायक उनके खेमे में हैं और यानी कि उनके साथ हैं। तो आपको बता दें कि जिस तरीके से कर्नाटक की कर्नाटका में कांग्रेस की स्थिति हुई थी और ज्यादा दिन इनकी सरकार वहां पे नहीं चल पाई थी और जल्दी ही पैर तोड़ दिए थे, अब वही स्थिति अब मध्य प्रदेश में होने वाली है। जिस तरीके से ये वादे करते हैं और उसके बाद ये निर्दलियों का समर्थन लेके अपनी सरकार को तो वहां पे खड़ी कर लेते हैं। जिस तरीके का अगर हम अगर आपको उदाहरण दें तो कर्नाटका से बेहतर उदाहरण कोई भी नहीं है कि जिस तरीके से इन्होंने कर्नाटका में अपनी सरकार बनाई और वहां पे इस्तीफों के इस्तीफे, जब वहां पे कोई काम नहीं हुआ तो इन्हीं के खुद के विधायकों ने वहां पे जब इस्तीफा दे दिया और उनकी सरकार ने बुरी तरीके से अपना दम कर्नाटका में तोड़ा था। तो अब वैसा ही हाल अब इनके मध्य प्रदेश में होने वाले हैं। आपको बता दें कि क्या हो, अब जैसे कि जिस तरीके से इनके विधायक टूट जा रहे हैं तो उसका क्या असर होगा। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में दो सौ तीस विधानसभा सीटें हैं, जिसमें से दो विधायकों का निधन निर्धन होने से अब दो सौ अट्ठाईस सदस्य बचे हैं। कांग्रेस के पास दो सौ 114 विधायक हैं, इसके अलावा चार निर्दलीय विधायक हैं, बीएसपी और एक पार्टी निलंब और एक पार्टी से निलंबित। आपको बता दें कि एक एसपी विधायक का भी समर्थन मिला हुआ है और इन्हीं का समर्थन लेके इन्होंने मध्य प्रदेश में सरकार बनाई थी। इसी तरह से कांग्रेस के खेमे में फिलहाल 121 विधायक हैं, वहीं BJP के पास 107 विधायक हैं। बहुमत का आंकड़ा 116 है। अगर 17 विधायक पाला बदलकर BJP में शामिल हो जाएं तो विधानसभा में BJP का आंकड़ा 134 हो जाएगा, यानी कि बहुमत से काफी ज्यादा। ऐसे में मध्य प्रदेश की मौजूदा हालात तरीका का आंकड़ा हमने बताया कि अगर BJP के खेमे में ये जितने भी विधायक अब जो बगावत पर उतर आए हैं और जो बैंगलोर पहुंच गए हैं, अगर यही विधायक BJP के साथ शामिल हो जाते हैं तो एक बहुमत से भी ज्यादा आंकड़ा BJP के पास शामिल BJP के पास आ जाएगा। और आपको बताते हैं कि जिस तरीके से अभी BJP चुप्पी साध कर बैठी है, अभी यही BJP जिस तरीके से कुछ दिन पहले दावा कर रही थी कि कांग्रेस के 20 से 25 विधायक उनके संपर्क में है और अब जैसे कि एक एक करके वही बात सत्य होते जा रही है और इनके विधायक एक के बाद एक टूटते जा रहे हैं, तो ऐसा लग रहा है कि मध्य प्रदेश में ज्यादा दिन वो दूर नहीं है कि जिस तरीके से कांग्रेस ने बड़े बड़े वादे करके वहां सरकार बना ली, निर्दलियों का समर्थन लेके, अब वहां पे ऐसा लग रहा है कि जब जो इन्हीं की आपसी कला है, इन्हीं के नेताओं की वजह से जिस तरीके के ये राजनीति करने के लिए सामने आ जाते हैं और जनता के लिए कोई काम नहीं करने करते, तो ऐसा लग रहा है कि अब मध्य प्रदेश में इनकी सरकार टूटने ही वाली है। अब बता अब बता दें कि ये कभी काम अब Kamal Nath ने जैसा कि आज उदाहरण दिया, उन्होंने Sonia Gandhi से मुलाकात की, पर उनके बावजूद भी उन्होंने ये कहा कि BJP की गलती है और BJP ये पंद्रह साल पंद्रह साल राज करके भी उसके पेट में चैन नहीं आ रहा, तो इसीलिए वो हमारी सरकार को तोड़ने की कोशिश कर रही है। तो यहाँ आप एक बात समझने की कोशिश कीजिए कि जिस सरकार ने कोई काम ना किया हो और उसके विधायक खुद ही टूटने की कगार पे आ रहे हों, तो BJP पर नाम लगाने की कोशिश कर रही है। तो जिस तरीके से आपको बता दें कि ये कामों पर ध्यान तो देते नहीं है, पर जिस तरीके से ये BJP का विरोध करते हैं, आपको बता दें कि जिस तरीके से केंद्र सरकार ने CAA यानी कि नागरिकता संशोधन कानून का कानून जब पास किया तो इसको लेकर Kamal Nath सरकार प्रस्ताव पारित करने के लिए तो नंबर वन पे आ जाते हैं, पर वहीं पर जब जनता के हितों की बात आती है और जो जितने भी वादे इनकी तरफ से किए गए थे तो उसको लेकर ये टस से मस नहीं होते, उन वादों के लेकर ये कभी भी कुछ नहीं बोलते। पर जहां पर CAA को लेकर बात आती है, जिस कानून से किसी को लेने देने की लेना देना नहीं है, जो भारत में रहने वाले नागरिकों को उन चीजों से कोई खतरा नहीं है, पर इस चीज को लेकर ये लोगों को बरगलाने में बड़े नंबर वन पे होते हैं और उसके खिलाफ ये प्रस्ताव लेकर बड़ी जल्दी पहुंच जाते हैं और ये कहते हैं कि भाई जहां जहां पे हमारी सरकार है हम वहां पर इन सर, आ, ये CAA के कानून को लागू नहीं होने देंगे। आपको बता दें कि जिस तरीके से कांग्रेस ने एक चाल रची, जी हाँ, जिस तरीके से आपको बता दें कि जिस तरीके से कांग्रेस की तरफ से CAA को लेकर एक प्रोपोगंडा फैलाया गया और ये कहा गया कि भाई CAA काला कानून है और इसको लेकर जितनी भी जगहों पे, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो या फिर वो पंजाब हो, जहां जहां पर कांग्रेस की सरकार है वहां पर इन्होंने दम लगा लिया कि भाई ये CAA के कानून को वहां पर लागू नहीं होने देंगे। पर जहां पे लोगों के हितों की बात आती है और जहां पे इनके वादे, जो जो लोग वादे करते हैं उन वादों की बात आती है, तो वहां पर ये कभी भी इतना ज्यादा दम नहीं लगाते कि भाई ये किस तरीके, जहाँ पे ये इतने ज्यादा, जहाँ पे Sonia Gandhi हो, प्रियंका वाड्रा हो या फिर Rahul gandhi हो, यहाँ पर ये अपने सांसद, अपने विधायकों को जिताने के लिए और अपनी सरकार बनाने के लिए तो वहां पे बड़े बड़े लुभावने वादे कराते हैं। आपको बता दें जैसा कि हमने कुछ देर पहले आपको बताया कि Rahul gandhi ने मध्य प्रदेश हो या फिर राजस्थान हो, यहाँ पर किसानों की कर्जा माफी को लेकर ही इनकी सरकार बनी और वहां पर ही इन्होंने किसानों की कर्ज माफी को लेकर जिस तरीके से बड़े बड़े वादे किए और इन्हीं के आधार पर इनकी सरकार तो वहां पे बन गई, पर उन चीजों पर तो इन्होंने ध्यान नहीं दिया। बजाय इसके जहां पे कांग्रेस, जहां पे अगर केंद्र सरकार की तरफ से अगर कोई कानून पारित कर दिया गया तो उसको लेकर ये सड़कों पर निकलने की बारी आ जाती है और जहां पर किसानों के हितों की बात आती है तो वहां पर ये अपने ऊपर टेप लगा लेते हैं। और जब इनकी सरकार वहां पर टूटने की बारी है, जहां पे जब इन्हीं की गलतियों की वजह से इनकी सरकार टूटने लगती है तो वहां पर ये बोलते हैं कि भाई BJP हमारे विधायकों को खरीदने की कोशिश कर रही है या फिर तोड़ने की कोशिश कर रही है। तो आप समझ सकते हैं कि ये किस तरीके के तुष्टिकरण की राजनीति करती आ रही है अभी तक कांग्रेस।